Hello everyone, welcome back to GK Codelabs. तो आज के इस video में मैं ट्राई करूंगा जो आ, कल और आज का मुझे टास्क मिला था उसको थोड़ा सा समझाने का कि क्या टास्क है। और बेसिकली बहुत ज़्यादा इश्यूज नहीं थे, सो बहुत चैलेंजिंग नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का काम है। So just for the info, जो लोग नए हैं इस चैनल पे, I am a data engineer working mostly on the uh, stuff of big data, Spark, Hadoop, Hive and similar technologies in big data. So ऐसे छोटे-छोटे व्लॉग्स में मैं डेली uh, के एक्सपीरियंसेस अपने लाता रहता हूँ। तो मे बी आप लोग अगर इंटरव्यू दे रहे हैं तो हो सकता है आप लोगों के काम आए। और रिसेंटली मैंने ये हिंदी वाले व्लॉग्स लाना स्टार्ट किया है और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है हिंदी में, मोस्टली सब कुछ इंग्लिश में है। सो, जहाँ मेनली कॉन्सेप्ट्स और दी टेक्स्ट टैक्स जो है वो समझाने पड़ते हैं, वहाँ तो ऑब्वियसली इंग्लिश ही यूज़ करूँगा, बट ऐसे जो नॉर्मल लाइफ का व्लॉग्स है वो मैं हिंदी में लेके आऊँगा।
तो टाइम हो रहा है अभी 8:29 AM।
सो जो टास्क मुझे मिले थे आ, कल जो मिले थे उसमें से एक था शेड्यूलिंग पार्ट। तो किस हिसाब से शेड्यूल करना है वो भी शेयर करूंगा और किस टूल पे शेड्यूल किया था। कुछ नया है, मोस्टली big data में यूज़ नहीं होता है, बट मे बी कुछ लोगों ने नाम सुना होगा, तो वो भी शेयर करूंगा। और दूसरा टास्क थोड़ा सा डिफरेंट है डेवलपमेंट से, तो वो भी शेयर करूंगा। तो अभी ऑलमोस्ट 8:30 हो गया है, जल्दी से जिम करके आता हूँ, ऑलमोस्ट 40-45 मिनट्स, क्योंकि यूजुअली 10 बजे से कॉल स्टार्ट हो जाती है, तो उसके पहले नहा धो करके एकदम फिट हो जाएंगे। तो सी you soon, फिर उस टास्क के बारे में बात करेंगे।
हाँ, तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो एक एक करके बताऊंगा। जैसे मैंने बताया था पहले, दो टास्क थे। पहला था शेड्यूलिंग वाला और दूसरा था थोड़ा सा डिफरेंट फ्रॉम डेवलपमेंट। तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। पहला जो शेड्यूलिंग वाला था, तो टास्क कुछ ऐसा था कि एक ऑलरेडी स्क्रिप्ट बनी हुई है, मतलब इस तरह की काफ़ी सारी स्क्रिप्ट्स हैं, जिस जो ये टास्क था ये सारी स्क्रिप्ट्स पे करना था। है स्पार्क जॉब ही, जो कि जार फाइल है, स्पार्क सबमिट से सबमिट होती है, बट ये जो शेड्यूलिंग है, ये ऑलरेडी शेड्यूलिंग नहीं, means the calling of that Spark job, वो किया हुआ है एक शेल स्क्रिप्ट में। तो वो स्क्रिप्ट ऑलरेडी शेड्यूल्ड है। कहाँ पे? हाँ, ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान से सुन लो। एक जो टूल होता है ऑटोसिस, तो बहुत कम आजकल जॉब डिस्क्रिप्शंस में मांगते हैं, बट हाँ कहीं कहीं यूज़ हो रहा है आज भी। तो ये जब आपको project में वही इम्प्लीमेंटेड है तो उसी पे करना है। तो इसमें करना ये था कि वो जो स्क्रिप्ट है, लेट से स्क्रिप्ट ए बोलते हैं उसको, for one table let say example, तो वो स्क्रिप्ट ए जो है वो एक पर्टिकुलर स्पार्क जॉब को कॉल करती है और वो जो भी उसका रूल्स हैं, जो भी डेटा वेटा लेकर के अपना प्रोसेस करता है। अब हमें क्या करना था, वो जो स्क्रिप्ट ए है वो डेली ऑलरेडी शेड्यूल्ड है ऑटोसिस में, डेली शाम को सात बजे कुछ चलती है वो। Due to some new requirement एक और शेल स्क्रिप्ट बना दी है जिसका काम है कि वो जो स्क्रिप्ट ए है उसके लिए कुछ प्री डिफाइंड कंडीशंस को चेक करती है वो। अगर वो सारी कंडीशंस फुलफिल हुई तो वो जो स्क्रिप्ट लेट से इसको बोलते हैं स्क्रिप्ट बी, तो स्क्रिप्ट बी कुछ कंडीशंस को चेक करती है, अगर वो कंडीशंस फुलफिल होती हैं तो ये स्क्रिप्ट बी सक्सेस हो जाएगी, अदरवाइज फेल हो जाएगी। ये ऐसा समझ लो लॉग में कुछ फ्लैग डाल देगी, फ्लैग सक्सेस और फ्लैग फेल। तो करना ये है कि ये जो नई स्क्रिप्ट है इसको शेड्यूल करना है वही सेम ऑटोसिस में, मंडे से फ्राइडे तक डेली चलेगी शाम को छह बजे, ठीक है, फाइन। इसका और स्क्रिप्ट ए का, स्क्रिप्ट बी और स्क्रिप्ट ए का अभी तक कोई रिलेशन नहीं है, अभी तक ये सेपरेट चल रही है, कुछ कंडीशन चेक करके फ्लैग कर रही है येस और नो। और स्क्रिप्ट ए जो है पहली वाली वो डेली सात बजे शेड्यूल्ड है, अभी तक कोई रिलेशन नहीं है। बट रिलेशन कैसे निकलेगा, जो स्क्रिप्ट बी है नई वाली, इसको मंडे टू फ्राइडे आप सात बजे शेड्यूल कर देना है आपको, सॉरी छह बजे शेड्यूल कर देना है। और इसमें एक और कंडीशन दी है कि अगर आपका वो मंडे टू फ्राइडे मंथ के फर्स्ट डे को आता है तो उस केस में इसी स्क्रिप्ट को शाम को छह बजे ना चल के सात बजे चलना है, होगा कुछ रीजन। तो ये कंडीशंस हमको दी हुई थी। अब अगर आप ये दोनों शेड्यूल कर देते हो, एक ऑलरेडी है स्क्रिप्ट बी को अगर आप इस हिसाब से शेड्यूल कर सकते हो जैसा मैंने बताया, अगर ये शेड्यूल हो जाता है तब आपको जो स्क्रिप्ट ए है उसमें ऐसी कंडीशन लगानी है कि हमारी ये दो कंडीशंस जो स्क्रिप्ट बी पे मैंने बताई कि मंडे टू फ्राइडे 6 पीएम या फिर अगर Monday to Friday first day of the month है तो 7 पीएम, अगर इन दोनों में से कोई भी सक्सेस हो तभी हमारी स्क्रिप्ट ए चलेगी, नहीं तो नहीं चलेगी। तो ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट था। तो ये शेड्यूलिंग पार्ट ऑटोसिस में किया। मैंने ऑटोसिस पे काम किया था around four five years back, so उतना मुझे आइडिया नहीं था, मैं काफ़ी भूल चुका था क्योंकि इसमें इसको शेड्यूल इसमें शेड्यूलिंग का थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट होता है। आपके कुछ ना कुछ टैग्स होते हैं जैसे स्टार्ट टाइम, एंड टाइम आपको डेट चेक करना है कि नहीं, येस और नो। और इनफैक्ट इसमें आप कैलेंडर्स बना सकते हो, कस्टम कैलेंडर्स बना सकते हो। जैसे इस स्क्रिप्ट के लिए मैंने एक कैलेंडर बनाया जो कि स्पेसिफिक था एवरी मंथ की फर्स्ट डेट को, और उस कैलेंडर को डायरेक्टली मैंने यूज कर लिया अपनी दोनों कंडीशन में, पहले में नॉट की तरह, सेकंड में ट्रू की तरह। तो इस टाइप की कुछ रिक्वायरमेंट थी और किया था ये ऑटोसिस में। तो बहुत डीप में नहीं जाऊंगा, जस्ट मुझे रिक्वायरमेंट बताना था कि क्या था ये। और ये टास्क मुझे कल रात को मिला था एंड फॉर्चुनेटली आज मैंने शाम तक इसको कर दिया है। अभी कुछ और सिमिलर टास्क आने वाले हैं, जैसे कि इस रिलेटेड टू सेम ऑटोसिस वाले, तो किस हिसाब से वो शेड्यूलिंग होती है वो भी मैं बता दूंगा फ्यूचर में। अब आते हैं अपने दूसरे टास्क पे। दूसरा टास्क जो है वो मुझे मिला था कल, और उसका मेरा टारगेट था कल और आज में मुझे ख़त्म कर देना है, लेकिन शायद थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, तो कल और आज में मैं उसको नहीं कर पाऊँगा, शायद मे बी फ्राइडे के एंड तक मैं इसको कर दूंगा, दैट मीन्स थ्री डेज। तो ये कुछ ऐसा टास्क है कि कोड हमने दो महीने पहले बनाया था, काफ़ी बड़ा, मतलब जिस ट्रांजैक्शन के प्रोसेसिंग के लिए हम लोगों ने वो कोड बनाया था वो कोड ऑलरेडी रिटर्न है, बट कुछ हमारे और नए ट्रांजैक्शंस उसमें आ रहे हैं, मतलब कुछ अलग टाइप के ट्रांजैक्शंस अब एक्सपेक्टेड हैं आना। तो वैसे सुनने में तो टास्क बहुत सिंपल है, क्योंकि आ, हमें जो कोड हमने ऑलरेडी बना लिया है उसमें कुछ कंडीशंस को छोड़ के बाकी वो प्रोसेस उन्हीं सब रूल्स पे करेंगे, तो सारे रूल्स वही रहेंगे, आ, कुछ एडिशन होगा थोड़ा बहुत नए ट्रांजैक्शंस के लिए, नहीं तो बाकी सब वही रहेगा। तो एज ऑफ now करना ये है कि जो नए ट्रांजैक्शन आ रहे हैं अलग अलग कंट्रीज से, उन पे सेम कोड को वैलिडेट करना है। बट जितना लगता है उतना सिंपल था नहीं, क्योंकि दो महीने पहले हमने कोड बनाया था और उसके बाद बहुत सारे उसमें एनहेंसमेंट हुए, एरर हैंडलिंग इम्प्लीमेंट हुई, एनहेंस्ड एरर हैंडलिंग इम्प्लीमेंट हुई, और उसके बाद कुछ और फोल्डर स्ट्रक्चर चेंजेस इम्प्लीमेंट हुए, और वो हमारे कोड के ऊपर इम्प्लीमेंट होते गए, कमिट होते गए। लेकिन आ, सही चीज़ जो करी थी आ, हमारा दूसरा डोमेन मूव होने से पहले, मतलब उसके बाद क्या हुआ मुझे नहीं पता, अब पता चल रहा है क्योंकि वही कोड मेरे पास दोबारा आया है। अ, अभी मैंने गिटहब में देखा तो सही चीज़ थोड़ा सा इन्होंने क्या किया है कि ब्रांचेस तो और नहीं बनाई, क्योंकि ब्रांचेस भी क्लीन अप चलता रहता है। तो उन्होंने क्या किया, जो फाइनल उस समय की हमारी डेवलपमेंट ब्रांच थी उस पर टैग्स क्रिएट कर दिए। तो टैग्स भी होता है, अगर आप लोग को नहीं पता तो एक बार चेक कर लेना गिटहब में टैग्स क्या होते हैं। थोड़ा बहुत काम सेम ब्रांच जैसा ही करते हैं, या फिर कमिट मान लो।
लेकिन चीज़ डिफरेंट है, तो बहुत डीप में नहीं जा रहा, लेकिन उन उसमें टैग्स थे हमारे। तो ये देखना था कि जहाँ से हमने वो कोड बनाया था उसके बाद के जितने कमिट्स हैं, आई थिंक सिक्स और सेवन और कमिट्स थे, उसके पहले वो टैग बना था, तो कुछ कमिट्स छोड़ के हमें एक जगह से अपना कोड पुल आउट करना था और उसके बाद वो हमें नए ट्रांजैक्शंस टेस्ट करने हैं। तो उस ट्रांजैक्शन में, मतलब जो कोड की मैं बात कर रहा हूँ, ऐसे काफ़ी सारे रिपोजिटरीज हैं, अलग अलग लोग को असाइन है, जो मुझे असाइन था, तो उसमें पूरे कोड में अराउंड 14 टू 16 डिफरेंट रूल्स हैं जो डेटा को प्रोसेस कर रहे हैं। कोई फिल्टर कर रहा है, कोई जॉइंस कर रहा है, कोई सिर्फ मैंडेटरी चीज़ें चेक कर रहा है, जैसे कि इस डेटा प्रोसेसिंग में होता है, हर एक step by step different rule है। तो 14 टू 16 रूल्स हैं। तो जो नए ट्रांजैक्शन आ रहे हैं उनको लेकर के पहले उसी कोड के थ्रू फ्लो कराना है, ये देखते हुए कि जो आपने, क्योंकि उसके बाद काफ़ी चेंजेस हुए हैं, तो आप ब्लाइंडली नहीं लेकर के उसमें नया रिक्वायरमेंट लिया और उसमें चेंज करना स्टार्ट कर दिया, ऐसा नहीं है। पहले देख लो कि ये कोड जैसा हमने बनाया था या जो अब एक्सपेक्टेड है वैसा चल भी रहा है उस टैग पे या उस कमिट पे, तभी उसमें आगे चेंज करना सही है। नहीं तो फिर अगर कुछ चेंज कर दिया और बाद में कुछ इधर उधर हुआ तो we don't know कि अभी अभी हुआ है या पहले से हुआ, पता तो चल जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा डीप डाइव उसमें जाना पड़ेगा। तो ये दूसरा टास्क है। अब इसमें कुछ चैलेंजेस अभी के लिए क्या आ रहे हैं, जैसा कि इसमें नियर अबाउट टेन इलेवन कुछ रेफरेंस फाइल्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे रखी हुई हैं। और हाँ, एक और इसमें नया इशू है कि जो हम लोगों ने कोड बनाया था वो पुरानी स्टोरेज पे था, वो एज्योर डेटा लेक पे था, बट अब उसमें स्टोरेज भी चेंज हो गया है। अब एज पर बिजनेस कुछ हुआ होगा जो भी डिफरेंट, अब गूगल क्लाउड स्टोरेज पे है। तो ऑल्दो वो चेंजेस, उसमें से थोड़ा बहुत चेंजेस पे मैंने दो तीन हफ्ते पहले काम किया था, तो मुझे पता है कि वही सेम कोड कैसे इधर उधर चलता है, क्या कॉन्फ़िगरेशन में चेंज है। लेकिन अब ये वाले जो चेंजेस हैं ये प्योर गूगल क्लाउड स्टोरेज पे हैं। तो दो तरह के चैलेंज हैं। पहली चीज़ कि जो आपकी रेफरेंस फाइल्स हैं ज़रूरत वाली, जो उस कोड के लिए ज़रूरी है, वो एज्योर डेटा लेक में अभी हैं, बट हमारा कोड हमको उस पर टेस्ट नहीं करना है, हमें जी जी सी एस पे टेस्ट करना है, गूगल क्लाउड स्टोरेज पे। तो उसको पहले देखना पड़ेगा कि सारी फाइल्स माइग्रेट हुई हैं कि नहीं। माइग्रेशन का भी एक प्रोसेस चला था पहले, अब पता नहीं क्या क्या माइग्रेट हुआ है क्या नहीं, तो पहले देखना है कि क्या क्या हमारा जो कोड है, भूल गया मैं दो महीने पहले क्या क्या, पहले तो याद था कि हाँ ये दस फाइल हैं, ये इस लोकेशन पे हैं, अभी भूल गया हूँ। तो वो देखना है कि सारी जो रिक्वायर्ड लुकअप फाइल्स हैं वो हमारी अपनी अपनी जगह पे है कि नहीं। प्लस उसके बाद एक चीज़ है जो मेन चैलेंजिंग है कि चलो मैं फाइल्स तो ले आया सारी, लेकिन अब ट्रांजैक्शंस भी तो नए आ रहे हैं मेरे, तो हो सकता है उसमें से कुछ फाइल्स में वो ट्रांजैक्शन हो एज अ रेफरेंस, कुछ में ना हो। तो अभी वही देख रहा था बैठ के थोड़ी देर पहले, तो उन टेन इलेवन फाइल्स में से नियर अबाउट फोर फाइल्स ऐसी हैं जिसमें इट इज़ एक्सपेक्टिंग कि मेरे वो particular transaction as a transaction name, as a key column you can say, वो होने चाहिए। तो अभी उस ट्रांजैक्शन में वही सारी फाइल्स में देख रहा था, सारी फाइल्स पिछले एक दो महीने में सब देख ली, तो उसमें वो रेफरेंस ही नहीं है अभी। अब वो ट्रांजैक्शन नए हैं, दे तो दिया हमको कि आप वैलिडेट करो, लेकिन अब वो रेफरेंस में नहीं है। तो ठीक है, अभी उसमें कुछ टाइम लगेगा, कल देखते हैं, क्योंकि मोस्टली ये जो रेफरेंस फाइल्स होती हैं ये बिजनेस से आती हैं, तो अब वो कहाँ पे पुश कर रहे हैं, कहाँ डाल रहे हैं, वो कुछ नहीं मालूम अभी। और काफ़ी ऐसी काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं कि आपको टास्क दिया जाएगा और जो बंदा आपको टास्क दे रहा है उसको खुद नहीं पता कि उस टास्क के लिए क्या-क्या चाहिए, उसको एंड एक्सपेक्टेशन पता होती है, बट बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उसको सब कुछ पता हो, और वो चीज़ आपको ही देख के बतानी पड़ेगी कि हमें ये चाहिए इस कोड के हिसाब से, तो वो देखेगा कि भाई क्या करना है। तो ये सारे इश्यूज़ हैं, और इश्यूज़ नहीं मतलब टास्क हैं, टास्क में तो इश्यूज़ आते ही हैं, और अच्छा है जैसे इश्यूज़ आने शुरू होते हैं तो लगता है कि हाँ कुछ ना कुछ तो नया सीखने को मिलेगा। इश्यूज़ की best part according to me यही है कि आप काम करते रहो, एक बार को तो लगता है कभी कभी इट टेक्स एंटायर डे और लगता है कि हटाओ देखेंगे बाद में, बट मेनली यही है कि आप वो एक लिमिट होती है कि उसके बाद आप half an hour one hour और दे दो थोड़ा सा डेडिकेशन के साथ, तो जब रिजॉल्व होता है तो वो मेल लिखने में बड़ा मज़ा आता है कि हाँ इशू गॉट रिजॉल्व, और ये ये रीज़न था। तो एज ऑफ नाउ ऐसा कोई इशू नहीं है, जो जो चीज़ें हैं मैंने आपको बता दिया, और देखते हैं कल तक मैं फाइनल ये सब ख़त्म करने वाला हूँ, और जो इसमें कुछ इशू आएंगे या मेरे को और कुछ नया ऐसा लगता है जो इम्पोर्टेंट हो सकता है आपके लिए, वो भी मैं बता दूंगा नेक्स्ट व्लॉग में। सो, इस वीडियो से जो भी आप एज अ टेक अवे ले सको, फर्स्ट थिंग जो ऑटोसिस मैंने बताया, आई वुड रिकमेंड कि अगर आप इंटरव्यूज़ के लिए जा रहे हो तो थोड़ा डिटेल तो मैंने बता दिया है क्या क्या करता है, कैसे उस पर मैंने क्या काम किया, तो वो भी एक just keep it on the back of your head कि ऐसी एक चीज़ होती है, तो इन केस अगर वो पूछते हैं कि कुछ ऐसा तो एक आइडिया रहता है, और थोड़ा आप रिसर्च कर लो तो हो सकता है सीवी में मेंशन कर देना। और दूसरा ये डेली टास्क तो ये इम्पॉर्टेंट है, कुछ ऐसे इश्यूज अगर कभी पूछे जाएं तो कर लो नोट, कहीं बता देना, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। चलो सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना इस वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो। Take care, see you in my next video.